आज के वीडियो में हम बात करेंगे important question of foundation course FYBA semester 1 and FYBCom semester 1। तो बी कॉम एंड बी ए का जो Foundation course है उसका सिलेबस जो है दोनों का सेम है। तो यहाँ पे मैंने कुछ पेपर्स जो है बनाए हैं, तीन सेट मैंने पेपर बनाया है, ठीक है। ये तीनों सेट का पेपर्स के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बेस पे मैंने बनाया है, तीनों डिस्कस करेंगे। अगर आपने इतना पढ़ लिया फिर आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये तीनों पेपर आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो ये तीनों पेपर्स अगर आपको चाहिए रहेगा तो वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कैसे आपको ये तीनों पेपर्स मिल जाएगा, ठीक है। अभी मैंने Foundation course से स्टार्ट किया है क्योंकि बी कॉम एंड बी ए दोनों का सिमिलर है। फिर उसके बाद क्या करूँगा, बी कॉम के बाकी सब्जेक्ट्स का भी कवर करूँगा सेमेस्टर 1 का। फिर उसके बाद सेमेस्टर 2 का जो है एफ वाई बी ए के भी कुछ सब्जेक्ट्स जो रहेंगे वो भी मैं कवर करूँगा। जितना भी मुझे पॉसिबल होगा वो सारे टॉपिक्स पे मैं कवर करूँगा। S Y B com, T Y B com, T Y B A, जो भी कोर्स, मतलब जो भी मुझे जितना भी पॉसिबल होगा वो सारे वीडियोस मैं अपलोड करूँगा, ठीक है। तो अगर आप आइडल स्टूडेंट हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ये चैनल आपको एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। कैसे आप एग्ज़ाम्स क्लियर कर सकते हो, कैसे आप पढ़ाई कर सकते हो, एग्ज़ाम्स आपका कब है, टाइम टेबल, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर, ठीक है। तो ऐसे अपडेट्स वीडियो में अपडेट करता हूँ इस चैनल पे। सो मेक श्योर आप सब्सक्राइब करके रखें। एंड चैनल पे टेलीग्राम, टेलीग्राम पे चैनल भी है, तो वहाँ पे भी जो है आप जुड़ सकते हैं। वहाँ पे मैं लिंक शेयर कर देता हूँ, तो आपको वहाँ पे जल्दी पीडीएफ कुछ रहेगा तो वहाँ पे मैं पीडीएफ भी शेयर कर दूँगा, तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कस करने से पहले। चलिए हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सो जुड़ सकते हैं। अभी हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले हम सिलेबस देख लेते हैं, ठीक है। ये बीकॉम का है, तो अगर हम लोग बीकॉम में सिलेबस में चले जाते हैं, देखिए ये बीकॉम का सिलेबस है। सेम अगर मैं यहाँ पे बीए के उस बीए के पीडीएफ आता हूँ जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अपडेट है, यहाँ पे आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। उसमें भी सिलेबस जो है सेम है, there is no difference. Syllabus देखो, ये बीए यहाँ पे देखो एफ वाई बी ए है और ये एफ वाई बी कॉम है, दोनों का सिलेबस सेम है, ठीक है। अब इसके बेस पे जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाला है वो ज़रा देख लीजिए, ठीक। ये आपका पेपर पैटर्न है, ठीक है। कितने यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये क्वेश्चन नंबर 1 कितने मार्क का, 15 मार्क का ऑब्जेक्टिव्स है। देखो मैंने यहाँ पे 15 आई गेस 15 मार्क का यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, देखो 15 मार्क का अगेन यहाँ पे FC का अगर आप जाओगे तो यहाँ पे 15 मार्क का जो है मैंने एमसीक्यूज़ बनाया, ठीक है। समझो ये 7 मार्क्स का हो जाएगा और ये 8 मार्क का हो जाएगा, तो ये 15 मार्क का ऐसे ऑब्जेक्टिव्स रहेगा यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद जो है 15 मार्क का जो है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 15 मार्क का फुल आंसर रहेगा। देखो क्वेश्चन नंबर 2 का ए 15 मार्क का है, क्वेश्चन नंबर 2 का बी 15 मार्क का है, तो या तो आप ए करो या तो आप बी करो डायरेक्टली, है ना। अगेन क्वेश्चन नंबर 3 का देखो 15 मार्क का है, तो क्वेश्चन नंबर 3 अगेन या तो ए करो या तो फिर आप बी करो। फिर क्वेश्चन नंबर 4 या तो ए करो या तो आप बी करो, same as it is. Question number 4 का ए करो या तो फिर आप बी करो। समझो ये ए है, ये बी है, ये ए है और ये क्या है, बी है। अगेन ये ए है या तो बी है। ये एक क्वेश्चन 15 मार्क का रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो 5 है उसमें एक फुल लेंथ आंसर रहेगा और शॉर्ट नोट्स दोनों में जो है ऑप्शंस रहेगा। आप ए वाला करोगे तो आपको ये 15 मार्क का डायरेक्ट मिल जाएगा, बाकी का 15 अगर बी वाला देखोगे तो यहाँ पे शॉर्ट नोट पूछेगा, आपको कोई 3 करने होंगे, ठीक है। 15 मार्क के रहेंगे, देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे 5 में से आपको कोई 3 अटेम्प्ट करना होगा, तो जो आपको इजी लगे वो आप अटेम्प्ट कर सकते हो। ये एक पेपर है, ठीक है, फर्स्ट पेपर। अब इसमें से ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने लिखे, जैसे what step should be taken to prevent violence against women in India, ये क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है ये question. Problem faced by the disable people in the country, that is the problem. Types of physically challenge, make a study of form of violence against women, ठीक है। Features of Indian constitutions, fundamental duties of Indian citizens, these are the important questions and these are the important short notes, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर पेपर 1 है। नाउ अब हम लोग पेपर 2 पे चले जाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने क्वेश्चन दूसरा ऐड किया है, causes of declining gender ratio, again 15 mark का है, ये ऑप्शन में है बी वाला। What step should be taken to prevent violence, आपको सारे क्वेश्चंस करने यहाँ पे ऑप्शन में मत डालिएगा क्योंकि ये प्रैक्टिस के लिए मैंने बनाया, ठीक है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे कवर किए, तो ये है। फिर क्वेश्चन नंबर 3 में again measures resolves linguistic conflict in India, explain the economics inequality generate due to caste systems in India, फिर कॉसेस ऑफ रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स। तो इस तरीके से जो है मैंने यहाँ पे fundamental duties of Indian citizens, ये स्टार मार्क करके रखो। इसके पहला वीडियो जो एक मैंने बनाया था उसमें भी मैंने बताया था। Question number 5, write a detail note on Panchayat Raj, this is this is also important question. फिर यहाँ पे शॉर्ट नोट्स है, ये वाला थर्ड वाला देखो, role of women in politics, there is also big 74th amendment, that is also important. Urbanization characteristic, rural characteristic का वो भी important है। Communal harmony, any two aspect of diversity of Indian cultures, that is also important. तो यहाँ पे कुछ शॉर्ट नोट्स डाले मैंने। ये क्वेश्चन अब पेपर थर्ड है, मैंने 3 पेपर बनाए जिसमें मैक्सिमम जो क्वेश्चंस होते हैं वो सारे कवर कर लिए मैंने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 का देख लीजिए, gender reasons for gender disparity and violence against women in India, ठीक है। What are the service provided by physically disabled person, causes of intergroup conflict, suggest the measures eradicates, मतलब रिड्यूस करना, कास्ट सिस्टम कैसे हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं उसका। फिर उसके बाद यहाँ पे Various, you can say various issues regarding regarding communalisms in India. There is also important question. Features of Indian Constitution, that is also important question. Again fundamental duties, तो ये आप स्टार मार्क करके रखो क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। फिर अगेन पंचायत राज, फिर यहाँ पे नोट जो है अगेन शॉर्ट नोट्स। तो ये कुछ इस तरीके से जो है question paper है। इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन का जो पीडीएफ रहेगा वो मैं मेरे वेबसाइट पे डाल दूंगा, ठीक है। कहाँ पे? Imaduddin double D I N imaduddin educare dot com, ये वेबसाइट है, इस पर डाल दूंगा। और चैनल पे, कहाँ पे, Telegram Channel है मेरा, वहाँ पे भी मैं शेयर कर दूंगा ये पीडीएफ। तो आपको जो सूटेबल लगे वेबसाइट पे जाके देख सकते हो, या टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहाँ से जाके ज्वाइन करके ये पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हो। ये वीडियो अपलोड होने के बाद मैं अपडेट कर दूंगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहे। तो इसके अलावा भी जैसे मान लीजिए अगर हम लोग जो है सिलेबस की तरफ जाते हैं तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो मैंने सारे कवर कर लिए हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट चैप्टर में अगर आप देखोगे यूनिट फर्स्ट में, let me check, yes, first chapter में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे डेमोग्राफिक कंपैरिजन्स में आता है, जहाँ पे अर्बन रूरल एरिया के, अर्बन एरिया का, ट्राइबल एरिया के जो कैरेक्टरिस्टिक है वो हमने कवर कर लिया है, ठीक है। डाइवर्सिटी एज अ डिफरेंस वो भी हमने कवर कर लिया। कास्ट सिस्टम जो जेंडर्स, ये भी हमने एक जो है थोड़ा सा मतलब एक दो क्वेश्चंस है इसके ऊपर भी ऐड कर लिया है। ये सेकेंड यूनिट से जो वायलेंस अगेंस्ट वुमेन है ये हमने कवर कर लिया है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे again inequalities faced by the peoples, disabilities, ये भी हमने क्वेश्चंस कवर कर लिया है, ठीक है। फिर उसके बाद disparity arising, again disparity arising with gender. So ये जो मेन मेन क्वेश्चन था वो हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है क्वेश्चंस में। और उसके बाद अगर हम लोग थर्ड यूनिट का देखेंगे तो थर्ड यूनिट में कौन सा मेजर इनइक्वालिटी, कास्ट सिस्टम वाला क्वेश्चन हमने कवर कर लिया, जिसमें कम्युनलिज्म वाला क्वेश्चन था, है ना, वो भी हमने कवर कर लिया, ठीक है। लिंग्विस्टिक का था वो भी हमने डिफरेंस वो भी कवर कर लिया। कॉन्स्टिट्यूशन में अगेन हम लोग ने कॉन्स्टिट्यूशन का features, amendment, fundamental duties of Indian citizens, तो यहाँ पे कम्युनल हार्मनी ऑलरेडी हमने क्वेश्चंस, तो जो जो मेन मेन क्वेश्चंस थे वो सारे क्वेश्चंस मैंने कवर कर लिए हैं वो ये तीन पेपर के अंदर, ठीक है। तो अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो आप ये तीन पेपर अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, आपका FC पूरा अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। क्या आपको सारे टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए? अगर हाँ तो कमेंट करके बताना, फिर मैं कोशिश करूँगा कि कुछ टॉपिक्स के ऊपर एटलीस्ट दो यूनिट के ऊपर मैं वीडियो अपलोड कर दूँ, जिससे आप एटलीस्ट पास हो सको, ठीक है। या जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने पेपर दिया उसका सॉल्यूशन मैं अपलोड कर सकूँ यूट्यूब पे, ठीक है। सिग्निफिकेंट अगेन पॉलिटिक्स, यहाँ पे seventy third and seventy fourth amendment, again local self government, इसका एक क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है।
Role of role and significant of women in politics, ये भी क्वेश्चंस। तो जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे सिलेबस के हिसाब से वो हमने सारे कवर कर लिए, ठीक है। अब आपने वीडियो पूरा देख लिया, अब आप एक फीडबैक दे दीजिए कि इस वीडियो के अंदर क्या-क्या मिसिंग था और क्या मैं ऐड कर सकता था, ठीक है, और आपको और क्या डिटेल में चाहिए, सो that मैं जब नेक्स्ट वीडियो ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का बनाऊँ तो वो सारी चीज़ें मैं इंक्लूड कर लूँ, ठीक है। और मुझे सारे कोर्सेज़ के अपलोड करने हैं, स्पेशली जो बीकॉम, क्योंकि मैं पढ़ाता हूँ बीकॉम में तो बहुत ईजी रहता है कि भाई वो सारे सब्जेक्ट्स के मैं कवर कर सकता हूँ, लेकिन जो बीए स्टूडेंट है उनके लिए भी थोड़ा सा वीडियो कंटेंट रहे सो that वो भी प्रिपेयर कर सके, ठीक है। तो आप जो है, जो भी जैसे एफ वाई में, एस वाई में, टी वाई में हो, तो आप कमेंट करके मुझे रखो ताकि मैं आपके जो जेन्युइन कमेंट्स रहेंगे उसका मैं नोट डाउन करके रखूँगा और इन फ्यूचर पे वो सारे टॉपिक्स पे वीडियो में डालते रहूँगा, ठीक है। एटलीस्ट एक गाइडेंस वीडियो जिससे हेल्प मिल जाए सभी आइडल स्टूडेंट को कि कैसे इजीली एग्जाम्स क्लियर कर सकते हैं आने वाले जो एग्जाम्स ऑफलाइन होंगे 2023, मतलब 2022 एंड 23 अकेडमिक ईयर में। इस साल में एडमिशन लिया तो नेक्स्ट ईयर जो एग्जाम्स होंगे। बहुत सारे लोगों को डाउट होता है कभी एग्जाम्स मेरा होगा, sem 1 का कब होगा, sem 2 का कब होगा, तो उसके लिए प्लेलिस्ट है यूट्यूब पे, मेरे चैनल पे जाइए आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ए टी के टी के रिगार्डिंग है, उसके लिए भी वीडियो मैंने बना दिया, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।